हेलो स्टुडेंट्स अपना गुर्कुल यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से आपका स्वागत है डियर स्टुडेंट्स मेरा नाम है लोकेंदे सिंग्राजावत और आज हम पढ़ने वाले हैं हमारे क्लास 7 एकलव्य बेच का लेक्शन नमबर 8 लेक्शन नमबर 8 में जो हम टोपिक कवर करने वाले हैं वो है मल्टिप्लिकेशन और फ्रेक्शन यानि फ्रेक्शन को आपस में मल्टिप्लाई कैसे किया जाता है लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर अभी तक आप लोग न कि यहाता है तो देखिません इसके लिए प्रूल है वह क्या है कि प्रोडाक्ट अव्रक्शन प्रोड़क्ट अपरेक्शन का मतलब है युच्छन्स का मल्टिप्लिकेशन उसको बोलने का तरीका होताह। तो हमें इसको अकर लीच करना है और B को D से multiply करना है यह simple rule है जो हमें follow यहां करने है अब देखो हम कुछ questions को क्या करते है solve करके देखते हैं जिससे यह concept रच्छे से clear हो जाएगा तो देखो यहां क्या होगा यह number हमारे को given है यह fraction given है एक fraction given है हमारे को इसका क्या करना है product find करना मतलब multiply करना है तो numerator को numerator से multiply करना है 5 को 3 से multiply करना है और 8 को 4 से multiply करना है 5 को 3 से कडिये तो कितना आयेगा 15 आयेगा और 8 को 4 से करें तो 32 आ जायेगा Numerator को numerator से multiply करेंगे 5 को 9 से करेंगे और नीचे 12 को 1 से करेंगे तो 95 जब 45 divided by 12 अब यहां क्या है आप लोग इसको यहीं नहीं चोड़ सकते यहां क्या होगा अगर यह दोनों आगे और simplify हो रहा है simplest form में convert हो रहा है तो उसे हमें convert करना पड़ेगा तो देखो आप अगर यहां देख पा रहे होंगे कि यह दोनों 3 से डिवाइड हो रहे हैं यह 4 टाइम और यह 15 ताइम तो हमारे जो final result आएगा वो कितना आएगा 15 अपन 4 और आप चाहो तो इसको वापस से mixed में भी convert कर सकते हो कैसे फोर को इससे डिवाइड करो 3 ताइम डिवाइड होगा पताब 4 से डिवाइड करो 15 को 3 ताइम होगा 3 बचेगा उसको उपर लिख सकते हो नीचे क्या लिख सकते है 4 तो कितना होगा 3 & 3 by 4 यह मारा final result होगा अब एक काम करता हूं मैं इसी क्यास्टन को आप लोगों को दूसरे तरीके से भी solve करके बताता हूं वह shortcut method है और वही method आप लोगों को को सिस करने है और 9 किसी same number से divide हो रहे हैं क्या तो देखो यह 3 से 4 time divide हो गया और यह 3 से 3 time divide हो गया हम इस तरीके से उपर नीचे numerator denominator denominator को इधर भी कर सकते हैं और इधर भी divide कर सकते हैं अगर बीच में multiplication है तो तो क्या होगा उपर 53 जब 15 होगा नीचे कितना होगा 4 होगा 4 बंजा 4 अब जब इसको simplify करोगे 3 & 3 by 4 तो इससे भी क्या आएगा सेम ही result निकल के आएगा I hope आप लोगों को यह चीज समझ में आ गई होगी इससे क्या होगा आप लोगों का time बचेगा आप लोगों को multiply अगेरा नहीं करना पड़ेगा इसमें आप लोगों को करके बता हूं को time किसे बचेगा हमारा इसको करने के 2 तरीके हम दोनों तरीके follow करें कि माइन को जब 8 से multiply करेंगे तो कितना आएगा 72 आएगा फिर 16 को 15 से multiply करेंगे 15 को 16 से multiply करेंगे तो यह आएगा 240 तो पहले तो multiply करना ही एक task हो गया फिर इसके बाद में इसको simplify भी करना पड़ेगा तो यह एक मुसीपत है समर्लो तो time भी लेगा और आप लोगों का हो सकता है multiply में थोड़ी सी भी गलती कर दी तो हमारा result भी क्या आजाएगा गलत आजाएगा तो अब इसको आगे simplify करेंगे दोनो 2 से divide हो रहे हैं देखो तो यह कितने time होगा 36 time यह कितने time होगा 120 time फिर से 2 से divide हो रहे 18 time यह कितने time 60 time फिर से 2 से divide हो रहे 9 time यह 30 time फिर यह 3 से डिवाइड हो रहा 3 ताइम, यह 3 से डिवाइड हो रहा 10 ताइम, तो final result कितना निकल के आएगा, 3 upon 10, I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आगए, युकि आप चाहो तो किसी बड़े नमबर से भी डिवाइड करके देख सकते हो, अब देखो इसी को मैं कितना simplify त जा 16, यह दोनों भी 3 से डिवाइड हो रहे है, 3 3 जा 9 और 3 5 जा 15, उपर क्या बचा 3 multiply 1, नीचे क्या बचा 2 multiply 5, उपर हो गया 3, नीचे हो गया 10, क्या यही result आ रहा है क्या सेम, तो अगर आप ऐसा करना सीख जाओगे, तो आप लोगों को एक तो time बचेगा, और साथ में ग कर लेना, ऐसे ही अब इन questions को हम solve करके देखते हैं, तो देखो, सबसे पहले तो यह mixed में given है, इसको improper में convert करें, तो क्या होगा, 8 4 जा 32, 32 प्लस 1 कितना होगा, 33, divide by 8, बीच में multiply है, 11 2 जा 22, 22 में जब 10 8 करोगे, तो 32 आएगा, नीचे कितना है 11, I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आ गई होगी, 11 बन जा 11, 11 3 जा 33, 8 बन जा 8, 8 4 जा 34, 32, 8 4 जा 32, उपर क्या बचा, 3 multiply 4 बचा, एक 3 और एक 4, नीचे 1 multiply 1, उपर हो गया 12, नीचे हो गया 1, और 12 लिखने की नीचे 1 लिखने की चरवत नहीं होती, तो इसका answer कितना आ गया, 12 आ गया, अगर ऐसे करते तो पहले 33 को 32 से multiply करना पड़ता, यह बहुत बड़ा procedure हो जाता, फिर 8 को 11 से multiply करना पड़ता, तो यह फिर 88 आता, फिर इसको divide करना पड़ता, तो तब जाके कितना निकल के आता, 12 निकल के आता, I hope यह चीज आप लगो को समझ में, आगा यूगी, similar SI question यह है, इसको भी करते 7 3 जा 21, 21 और 6 कितना हो जाएगा, 27 divided by 7 multiply, 4 3 जा 12, 3 4 जा 12, 12 प्लस 2 कितना होगा, 14, divide by 3, divide करें, 3 बंजा 3, 3 9 जा 27, 7 बंजा 7, 7 2 जा 14, तो उपर तो 9 multiply 2 बच गया, नीचे 1 multiply 1, तो 9 जा कितना हो गया, 18, और नीचे 1 लिखने की जरुद नहीं हो, तो इसका answer कितना आ गया, 18, I hope यह भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा, अब ऐसा ही question यह है, तो सबसे पहले तो 16 के नीचे क्या लगा लो, 1 लगा लो, यहां देखो, 18 को 3 से multiply करेंगे, तो कितना आएगा, 54, 54 को 1 से 8 करेंगे, तो 55, divide by 18, multiply 16 upon 1, अब देखो, 18 और 16, यह दोनों 2 से divide हो रही है, 9 time ह हो गया, और यह 8 time हो गया, अब आगे किसी से भी कुछ नहीं हो रहा है, तो हम क्या करेंगे, simply, उपर multiply कर देते हैं, तो 550 को इससे multiply करेंगे, तो कितना आएगा, देखो, आप लोग इसको break करके multiply किया करो, देखो, अगर हमें 10 time करना होता, तो 550 आता, 55 को 8 से multiply करना है, 8 से न यह उपर कितना आजाएगा, 440, divide by 9, अब यह उपर किसी से भी divide नहीं हो रहा है, उपर नीचे, तो हमें इसको mix में convert करना हो, 9 की टेबल बोलो, 9 forja, 36, बचा कितना 8, 8 के आगे 0 लगाओगे, तो कितना हो जाएगा, 80 हो जाएगा, 80 में कितने time होगा, 8 time, बचेगा कितना, 8 8 उपर आजाएगा, और 9 कितर आजाएगा, नीचे आजाएगा, आप लोग इसको करके देख लेना, result किया आएगा, यही आएगा, I hope यह आप लोगों को समझ में आगे योगी, उसके बाल में, हमें, अब देखो, यहाँ, simplify करना है, इन 3-3 को कैसे करें, तो इनको 3 questions को मैं क करवागे बतातों, आप लोगों को को देखो, यह भी चीद हान रख रहा है, यह उपर नीचे यह इससे भी, मल, divide हो सकता, अगर हो रहा होगा, तो यह इससे भी हो सकता है, यह उपर नीचे हम कहीं भी divide कर सकते हैं, ठीक है, तो देखो, सबसे पहले देखो, 5-1 जा 5, 5-7 ज आ गई होगे, फिर यह दोनों देखो, 11 से divide हो रहे है, 11, 3 जा 33, 11, 4 जा 44, फिर यह 3 जा 3, और यह 3 जा 3, फिर यह 2 जा 2, और 2, 2 जा 4, I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आ गई होगी, इसको अच्छे से rewind करके देखना, अगर कोई भी चीज समझ में नहा थी, कि मैंने कि तरीके से मैंने उपर और नीचे divide करने की कोशिस किये, मुझे same number सोचना पड़ा कि किस-किस से divide हो रहा है, विस divide करता गया, अब देखो उपर क्या बचा 1, 1, 1, 1, and 1 multiply 1, multiply 1, multiply 1, नीचे 1, multiply 2, multiply 7, तो उपर तो 1 को 1 से, कितनी बार multiply करो, 1 ही आएगा, 1, 2, 2, 2, 7, जा कितना आ गया 14, तो इसका final result कितना आ गया, 1 upon 14, I hope यह भी आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ऐसा ही question यह है, देखो, उपर नीचे divide करने की कोशिस करते हैं, तो देखो, अगर आप लोगों को 28 की table direct आती है, तो आप लोग 28 से 56 को काट सकते हो, अगर नहीं आती है, तो आप सकते हैं, यह दोनों 5 से divide हो रहा है, यह 5 से कितने time, 2 time, और यह 5 से 13 time, मुझे 5 से कैसे पता चला, divide कैसे हुआ, कि अगर 5 के divisibility के लिए हमें क्या ध्यान रखना होता है, कि अगर unit place पे 0 या 5 आ रहा है, तो हमें पता चल जाएगा, यह 5 से divide होगा, तो यह 5 आ रहा है, तो इस time divide हो गया, और यह कितने time divide हो गया, 2 time divide हो गया, और यह 2 से देखो, यह 1 time और यह 1 time, अब और क्या बचा, एक 13 बचा, एक 20, 39 बचा, एक 27 बचा, अब देखो 13 बचा 13, 13 3 जा, 39 हो गया, फिर 3 बचा 3, और 3 9 जा 27 हो गया, I hope यह चीज आप लगो कि समझ में आ गई होगी, इस इसको वीडियो को पिछे जाके वापस से देखना कि मैंने किस किस तरीके से divide किया है, और फिर खुद करने का try करना, तब तक आप लोगों के समझ में नहीं आएगा, तो उपर 1, 1, 1 बचा, नीचे 9 multiply 1, multiply 1 बचा, तो उपर तो 1 हो गया, और नीचे 9 multiply 1, 9, 9 multiply 1, फिर से 1 करते हैं, 17 तो जा 34, 34 प्लस 2 कितना होगा, 36 divided by 17, multiply, 9, 7 जा 63 प्लस 2 कितना होगा, 65 divided by 9, multiply, 52 को 1 से multiply करेंगे, 52 आएगा, उसमें 3, 8 करेंगे, तो कितना आजाएगा, आप लोग यहां करके देख ले न, 8, यहां 5 हो गया, और यहां 8 हो गया, 85 आएगा, तो यहां 85 आया, और य 52 ऐसे कैसे चलता है, अब सोचो देखो, 9 बन जा 9, 9 फोर जा 36, 17 बन जा 17, 17 फाइव जा 85, यह दोनों देखो, किस से डिवाइड हो रहें, 13 से हो रहें, 13 फोर जा 52, 13 फाइव जा 50, वो 65, I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आ गई होगी, अब आप लोगों को बच्पन मे जो टेबल सिखा ही जाती है, वो इसलिए सिखा ही जाती है, कि आप लोग टेबल याद रखोगे, तो आप लोगों को direct क्या हो जाएगा, ऐसे questions को solve करने में, higher classes में जो questions आते हैं, उनको solve करने में क्या होगी, कोई भी problem नहीं होगी, इसलिए बच्पन में टेबल को learn करवाया जाते हैं, लेकिन हम लोग क्या करते हैं, टेबल के रटे मारते हैं, ठीक है, रटाफिकेशन वाला method फोलो करते हैं, एक बार रट लियास, राइमिंग में याद कर लेते हैं, और रेंडम ली कोई बीच में से किसी की requirement है, जैसे है भी मानलो, मुझे 13-5 जा की requirement थी, तो अग आप लोगों को जो भी पूछा जाए, उसको डाइरेक्ट क्लिक करते ही, पूछते ही, डाइरेक्ट आंस्वर दे दो, तो देखो, अब उपर क्या बचा, अब आप चाहो तो देखो, यह 4 1 जा 4, 4 1 जा 4, यह भी डिवाइड होगा, उपर 5 और 5 बचा, यह 25 होगा, यह 1 समझ में आ गई होगी, इन सब को अच्छे से नोट कर लीजिए, अब हम क्या करते हैं, मल्टिप्लिकेशन पर वर्ड प्रोब्लम्स कैसे आती हैं, उनको देखते हैं, आगे वीडियो में वर्ड प्रोब्लम्स को करने से पहले हम लोग एक छोटा सा टोपिक है, उसको भी द को ओफ दे दिया है, लेकिन एक चीज़ ध्यान रखना, मैंने आप लोगों को लास्ट लेक्चर में एक रूल बताया था, बोर्ड मास, उसमें क्या होगा, अब यहां मैंने क्या बताया है, ओफ का मतलब मुल्टिप्लाइ, लेकिन ओफ यहां प्रियोरिटी, अगर ओफ और मल्टिप्लाइ, टू गिवन है, तो पहले इन दोनों को मल्टिप्लाइ नहीं करना, पहले हमें क्या करना है, इसको सोल करना है, क्योंकि ओफ की प्रियोरिटी क्या है, पहले आईगी और अम यानि मल्टिप्लाइ की प्रियोरिटी क्या होगी, बाद में होगी, I hope यह चीज 24 उपर 1 multiply 8 बचा नीचे 1 multiply 1 बचा और 1 multiply 1 करोगे नीचे तो 1 आ जाएगा उपर 1 multiply 8 करोगे तो 8 और नीचे 1 लिखने की जरुवत नहीं होती है I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आ गई होगी ऐसे यह वाला क्या है तो 3 by 4 of मतलब 3 multiply और 32 ऐसे कैसे नीचे 1 लगा लो 4 1 जा 4 4 8 जा 32 32 को मतलब 8 को 3 से multiply करोगे तो कितना आएगा 24 आएगा तो इसका result कितना आएगा 24 नीचे 1 लिखने की जरुवत नहीं है ऐसे इसको करोगे 7 upon 50 multiply 1000 तो देखो 1 0 से 1 0 divide हो जाएगा मतलब कर जाएगा 10 से divide हो जाएगे दोनों कभी भी ऐसा कर बोले न कोई कि इसको हमने 0 से 0 काड़ दिया इसका मतलब है कि हमने इसको भी 10 से divide कर दिया है और इसको भी 10 से divide कर दिया है तो यह 5 आएगा और यह 10 आएगा तो देखो ऐसा लग रहा है कि 0 यहां से हट गया तो यह चीज़ आप लोगों को पता होनी जीए यह भी आप note कर सकते हो यह सारी चीज़ है अब देखो 5 1 जा 5 5 20 जा 100 आएगा 20 को क्या करना है 7 से multiply करना है तो कितना आएगा 140 और नीचे 1 आएगा तो 1 लिखने की जरवत है नहीं तो हमारा answer कितना हो गया 140 I hope यह चीज़ भी आप लोगों को समझ में आ गई होगी अब नीचे कुछ डिवाइड हो रहा है तो करो अधर्वाइस numerator को numerator से multiply करतो denominator को denominator से यह कुछ भी देखो उपर नीचे डिवाइड नहीं हो रहा तो क्या होगा 1 को 3 से multiply करेंगे 3 और 2 को 4 से करेंगे 8 तो answer कितना आ गया 3 upon 8 यहां क्या होगा 2 upon 3 multiply को क्या बनाएंगे off को multiply इसका इसमें डिवाइड करेंगे 2 time divide होगा remainder कितना बचेगा 1 वो ऊपर आ जाएगा और 2 कहा जाएगा नीचे आ जाएगा I hope यह चीज आप लोगों के समझ में आ गई होगी अब यहां क्या होता है कुछ हमारी quantities होती है meter, year, week, day, kilogram, liters तो इनको क्या करते है convert करना हमारे को किस 54 meters का 4 upon 9 क्या होगा इसको हम ऐसे भी समझ सकते 54 के 9 equal parts करो उसमें से हमें कितने parts लेने 4 parts लेने लेकिन वह हम सोचना पड़ेगा कि 9 equal parts क्या क्या होंगे तो हम direct क्या कर सकते है multiply कर देते multiply 54 यहां पे meters में ही आएगा answer तो कितना meters आएगा हमें पता करना है कि 54 upon 9 54 meters का 4 upon 9 कितना meters होते हैं तो देखो 9 1 जा 9 9 6 जा 54 और 6 को जब 2 से क्या करेंगे 4 से multiply करेंगे तो कितना आएगा 24 यहनि 4 upon 9 of 54 meters कितना होता 24 meters I hope यह चीज आप लगों को समझ में आ गई होगी अब देखो यह तीनो problems बहुत important problems है यहां पे 1 साल का 1 upon 6 का क्या मतलब होगा तो इसको हम क्या कर सक 1 upon 6 of 12 months हम ऐसा लिख सकते हैं क्योंकि 1 year में कितना months होता है 12 months होता है तो हम क्या करेंगे 1 upon 6 multiply 12 और result किसमें निकल के आएगा months में निकल के आएगा 6 से 6 cut यह one time divide होगा 12 two time divide होगा ऊपर 2 बचा और 2 multiply 1 यानि 2 बचा month यानि कि 1 by 6 of a year an year बराबर क्या होता है 2 months I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आ गई होगी अब जैसे week दे रखा है तो week को day में convert करेंगे तो यहां क्या लिखेंगे 3 upon 7 of 7 days I hope यह चीज समझ में आ रही होगी आप लोगों के क्योंकि एक week में क्या होता है 7 days होते है तो हमने इसको days में convert कर लिया 3 upon 7 of का मतलब multiply 7 और answer क्या होगा days तो 7 से 7 one time divide हो गया उपर 3 multiply 1 बचा तो कितना होगा 3 by 7 of a week का मतलब होता है 3 days I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आ रही होगी अब यहां पर एक दिन दिया होगा तो दिन को hours में convert करेंगे 7 upon 8 of 24 hours तो आगे क्या होगा 7 upon 8 of का मतलब multiply 24 hours 8 को 3 time मतलब 8 से 24 3 time divide होगा फिर 7 को 3 से multiply करेंगे 21 आएगा मतलब इसका result कितना होगा 21 hours I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आ गई होगी अब पहले में इसको solve करके बता देता हूं कि मैंने क्या बता है कि अगर off और multiply एक साथ दिया गया है तो हमें off को पहले priority देनी है उसको solve करना है 3 to 6 multiplied 2 बराबर कितना आएगा 12 I hope यह चीज आप लोगों को समझ में आ गई होगी अब यहाँ देखो 1 kg दे रखा है तो kg को किसमे ग्राम में convert करेंगे तो हम क्या लिकितेंगे 7 upon 20 multiply एक किलोग्राम में कितना 1000 ग्राम होता है I hope यह चीज आप लोग जानते होगे तो देखो 1 0 से 1 0 डिवाइड होगा 212 50 times क्या हो जाएगा 100 डिवाइड हो जाएगा 2 से 50 को जब इससे multiply करेंगे तो कितना आएगा 350 और answer किसमें आएगा ग्राम में यानिकि 7 upon 20 of 1 किलोग्राम बराबर होता है 350 ग्राम I hope यह चीज अच्छे से समझ में आगई होगी आगे क्या है 6 upon 7 multiply 35 liters तो इसको convert करो 7 बंजा 7 5 times divide होगा 35 इसको इससे multiply करेंगे 30 यानिकि 6 upon 7 of 35 liters बराबर क्या होगा 30 liters I hope यह चीज आप लोगों को अच्छे से समझ में करके note कर लीजे next slide पर हम लोग क्या करते हैं 3-4 वर्ड प्रोब्लम्स को देखते हैं इसी के साथ पर हमारा lecture खतम हो जाया अब हम यह 4 वर्ड प्रोब्लम्स है इनको समझते हैं बहुत important है ध्यान रखना वर्ड प्रोब्लम्स करनी आनी जरूरी है क्योंकि आगे क्या को होगा 9th और 10th क्लास में जब आप लोग जाओगे या फिर 8th क्लास में जाओगे वहाँ पर वर्ड प्रोब्लम्स जादा मिले कि direct question simply आप लोगों को multiply divide करने का नहीं मिलेगा तो word problem से पहले हमारे को question को समझ के equation में convert करना पड़ेगा उसके बाद में multiply करना पड़ेगा यह समलो multiply क्या होगी वहाँ last stage होगी हमारी क्या करने की question का solution निकालने की उससे पहले हमारे को word problem की format में जो question given है उसको थोड़ा सा solve क करके last stage तक पोचाना पड़ेगा तो देखिए word problem को solve करने का मैंने पहले भी तरीका बताया आप लोगों को मैं एक बार वापस से बता देता हूँ question को अच्छे से read करो उसको समझने की कोशिस करो कि वह क्या कहना आ चारह है यह जितनी भी word problems है na actually real life waste word problems होती है आप लोग दे cost of five and three by four meters of the clothes अब अगर आप लोगों ने क्या किया होगा कपड़े खरीदे होंगे तो हम लोग तो जनरली क्या करते readymade जो कपड़े खरीदे उसके साब से कितने मिटर के साब से कितना कपड़ा आएगा लेकिन जो ladies वगेरा होती है या फिर हम लोग हमारे को पेंट साथ सिल अब जैसे मालो हमारे को पेंट साथ के सिल्वानी है उन दोनों को सिल्वानी के हमारे हमारे को चार मीटर कपड़े की रिक्वार्मेंट एक मीटर कपड़े की कोस्ट कितनी है 100 रूपीज है तो चार मीटर कपड़े की कोस्ट कितनी आएगी 400 रूपीज यह तो एक बेसिक सि कीतना मिटर कपड़ा आया एक कपड़े की ती और उसमें भी क्या होगा different different डिफरेंट टाइप के जो कपड़े होंगे उनका जो मठेडिल होगा उसके इसाब से क्या होगा है अलग-अलग कोष्ट होगी दो मारी गॡ हैै कोफ शिर्टकार कंपड़ सोग्ता टमापेट길 सोग्तायए कोई शिर्टकार, टिय्क करें रिख वाये परिद तीम रीकम करें टोड टमाँ सेे जहाए पांठ गालग होग्ति सुगक्यिश्टकार। 500 मिटर खरीद के लिए के आ रहा है और उसकी कोस्ट क्या है 49 पर मिटर है ऐसे यह अलग कपड़े खरीद के लिए क्या रहा है तो complex problem आजाएगी तो उसको mathematics के help से क्या करता है soul करने की कोशिश करता है मैं यही चीज समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि आप लोगों को यह समझ में आना चाहिए कि math real life में कहां यूज होती है हर जगह पर math यूज होगी यह जब कपड़े वाला जब कपड़े खरीद के लाता होगा तो वह math यूज कर रहा होता है भले ही वह calculator से करता हो लेकिन वह actual में math को यूज कर रहा होता है ऐसे यहां देखो एक सब्सक्राइब कर रहा है उसके बाद में एक गंटे में वह इतना किलोमेटर चलता है स्पीड का मतलब क्या है कि 66 x 3 km per hour लेकिन हमें तो क्या पताना है how much distance it covers in 9 hours तो 9 hours में कितना चलेगा इसको ऐसे समझो एक गंटे में 50 km चलता है तो दो गंटे में कितना चलता था 50 उसको कितने गंटे में चलता था 50 उसको कितने गंटे में चलता करना है कितने hours में पता करना है 2 hours में तो 2 से multiply कर दिया हमारे को 100 में निकल के आगे सिमिलर हम लोग यहां भी करेंगे हमें 9 hours के लिए निकालना है तो one hour की distance पता है 9 से क्या कर देंगा multiply कर देंगे अभी मैं solve करके बताऊंगा फिर आगे देखो one tin tin का मतलब होता है डिब्बा बोल सकते हो ठीक है या फिर इस टाइप का कोई भी box होगा वो क्या है हमारा तो देखा होगा आप लोगों ने जो ओइल वगेडा होते हैं वह टीन में आता है तो एक टीन में कितना ओएल आता है 12 and 3 by 4 लीटर तो में ये बताना ऐसे अगर अगर हमारे पास 26 तेंस हो तो उसमें कितना वह आएगा वह आएगा तो एक का पता है जैसे एक में मालों 10 लिट रहा था हमने क्या किया 10 को 3 से multiply कर दिया ऐसे हमें एक का लिटर का पता है हमें कितने का निकालना 26 का इन दोनों को क्या कर देंगे multiply कर देंगे तो 26 का निकल क्या जाएगा I hope यह चीज भी आप लोगो के समझ में आ गई होगी अब यहां देखो क्या है यह वाला चलो में लास्ट में बताऊंगा पहले इन तीनों का solution लिखते हैं हम लोग तो देखो क्या बोला है Clubby install unfold 8 रूपीज 42 लभाइ 2 पर मीटर तो हम स्लकों दे एक मिटर के कोष्ट कितनी है今 को च्छ्ट आफ पर मिटर या निवा उन मिटर वकितनी है पोर्टी टूए यह ख़रिद योगा अब इसको कनवैच भी कर लेतैं इसको dairy करोょ Ó 84 और Time कर रोगे तो यहां by two rupees लगते हैं एक मिटर के लेकिन हमें तो कितना मिटर खरीदना है five and three by five meters खरीदना है तो हम क्या लिखेंगे cost of five and three by five meters वो कितनी होगी एक की cost कितनी है इतनी है इसको हमें जितने की cost निकालनी होतने से क्या कर देना है multiply कर देना है I hope यह चीज़ आप लोग समझ पा रहे होंगे बहुत important है सभी मेंने समझाया था कि एक मिटर की cost अगर 100 रुपए है तो तीन मिटर की cost निकालने के लिए हम क्या करेंगे सो को तीन से multiply करेंगे क्योंकि 100,100,100 तीनों मिलाके कितना हो जाएगा 300 हो जाएगा ऐसे ही एक मिटर की cost हमें पता है हमें इतने मिटर की निकालने है तो दोनों को multiply कर देंगे तो यह क्या आएगा आगे solve करते हैं देखो result रुपीज में निकल के आएगा ध्यान रखना 5,5 जा कितना होगा 25,25 और 3 कितना होगा 28 divide by 5 आगे उपर नीचे divide हो रहा है इससे यह कितने time divide हो गया 14 time 5,1 जा 5 और यह कितना time हो गया 17 time ठीक है आप लोग करके देख लेना अब ऐसे 17 को इससे multiply करने तो multiply कैसे करें पहले इसको 14 से 14 से करेंगे तो 196 फिर इसको 3 time करेंगे 42 8 यह कितना होगा 32 आप लोग करके देख लेना कितना आएगा 238 तो इसका जो final result कितना आ गया 238 रुपीज आप लोगों को अच्छे से समझ में आगयों कि similar question यह है कि एक अवर में कितने distance travel कर रहा है इतना किलोमेटर क्योंकि distance speed कितनी है इतने किलोमेटर पर आवर इसका मतलब है कि एक अवर में इतना चलते है हमें 9 hours का निकालना है तो हम कहले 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 कि देंगे solution में distance covered in an hour एक गंटे में कितना कर रहा है 66 and 2 by 3 km इसको convert कर लो इसको इसे multiply करोगे तो कितना आएगा पहले 60 को 3 time multiply करोगे 180 होगा 6 को 3 time करोगे 198 और फिर 28 करोगे तो कितना होगा 200 divided by 3 km लेकिन हमें तो कितने hours में निकालनी है 9 hours में तो क्या बोलेंगे distance covered in 9 hours तो कितनी हो जाएगी एक गंटे में कितना चल रहे हैं हम लोग 200 upon 3 उसको 9 से क्या कर देना multiply क्योंकि 9 hours में तो इतना kilometers निकल क्या आ जाएगा 31 जा 3 3 3 9 जब इसको इसे multiply करोगे तो कितना आएगा 600 आ जाएगा 200 को 3 से multiply करोगे तो 600 तो मता हमा यह 9 hours में कितने distance cover कर लेगा 600 किलोमेटर डिस्टेंस ट्रिवल कर लेगा I hope यह चीज भी आप लोगों के समझ में आ गई होगी similar question ऐसा है तो एक टिन में कितना लीटर वह ओईल माता है 12 एंट 3 वाई लीटर तो हम बोलेंगे oil hold by 18 एक टिन कितना oil hold का तर 12 एंट 3 वाई 4 लीटर करते हैं इसको convert भी कर लेते हैं इसको इससे multiply करोगे 48 आएगा 48 वे 3 प्लस करोगे तो 51 डिवाई बाई 4 लीटर लेकिन हमें तो कितने किसमें निकालना है 26 टिन्स कितना hold करते हैं तो हम यह बोलेंगे oil hold by 26 टिन्स तो कितना आएगा एक की कोस्ट हमें पता है इतनी मतलब एक में इतना माता है तो 26 में इतना माएगा तो देखो डिवाइड करो टू टाइम होड़ी है 30 टाइम 13 टाइम होगे इसको इसने मल्टिप्लाई कर लो 31 जा 13 केरी कितना आएगा वन आएगा सो हां 35 जा 65 वर यह कितना होगा 63 डिवाइड बाइट जब इसको डिवाइड करोगे 331 एंड 1 बाइ 2 लीटर तो आप लोग प्रोपर तरीके से निकाल के देख लेना इसका क्या होगा में करेंगे तो इतना लीटर साइगा अब हम लोग देखो इसको करते हैं यह बहुत अच्छा कि असने क्या मैं इसके लिए जगे छोड़िये मिने क्या बोलो nine board are stacked on the top of the each other अब इसका क्या मतलब है समझे ऐसा एक board है उसके उपर दूसरा board आया है ऐसे nine boards एके उपर एक रख और जब यह जो पूरा बनेगा ना इसको इस टेक बोला जाता है क्या बोला जाता है एक तरीका का धेर बोल सकते इस टेक की खास बात क्या होती है ऐसा समर्लो कि जैसे मालनों आप लोगों ने यह लिखा रखा उसके बाद में दूसरा रखा फिर उसके उपर दीसरा रखा पाचवे रखा अब वापस अगर हमें निकालना है तो होगा क्या जो सबसे लास्ट में रखा है ना वो सबसे पहले उथे एक तुम बोल सकते हैं फुर्स्ट इन लर्ष्ट l जो सबसे पहले आया, वो सबसे लास्ट में क्या होगा? निकलेगा. तो यसी चीज को बला जाता है तो इसको हमे इमेजिन करुँ जब तक आप लोग में कर रहे हूंगे ना तो चीजते मिढicus के समाझ मेंने में ज mensen TR तो आप लोगों को दुकान विजुएलाइज होनी चाहिए जिसके अंदर आप लोगों को टिन के दिप दिखने चाहिए एक टिन में इतना मारा होगा 26 ऐसे रखे होंगे मालो ऐसे डिप रखे होंगे 26 ऐसे फिर इनके उपर रखे होंगे तो जब तक विजुएलाइज नहीं करोगे ना चीजों को तब तब तक प्रोब्लम सोल तो हो जाएगी लेकिन आप लोग कुछ टाइम के बाद में भूल जाओगे अगर आप लोग विजुएलाइज कर सकते हो चीजों को तो आराम से समझ में आ जागा तो तेखों यहां पर बोर्ड है ऐसे कुछ बोर्ड रखे हुए है एक बोर्ड यह देखों एक बोर्ड यह रहां एक बोर्ड यह रहां एक बोर्ड यह रहां ऐसे बहुत सारे बोर्ड है टोटल कितने मोड से नाइन डोर्ड रहां है एक इसकी बोर्ड यहां तक समझ में आ गया थिकनेस ओफ बोर्ड इच बोर्ड इसकी जो तिकनेस है यहां जो मोटा ही है इसकी वह कितनी है 3 and 2 by 3 cm इसको convert करोगे 9 and 2 कितना हो गया 11 by 3 cm ऐसे दूसरे वाली की भी इतनी होगी तीसरे वाली की भी इतनी होगी ऐसे 9 है तो इसके दो तरीके से कर सकतो या तो आप लोग इन जैसे एक की थिकने से इतनी है दूसरे की इतनी है तो तीस्ते के भी इतनी है तो इन सब को एड करते जो 9 times 8 कर दोगे तो क्या एगा हमारा दिजल टिकल किया जाएगा लेकिन मैंने आप लोगों को पहले भी कभी बताया होगा कि multiply बनाया क्यों गया multiply बनाने की मतलब multiply वाला concept लाया क्यों गया उसको सम्झो जैसे कहीं पर 4, 4, 4, 4 ऐसे मालनों कि 6 times 8 करने पढ़ रहे हमारे को तो इसमें 8 करने में टाइम लगेगा 8 भी कर लोगे तो 24 आएगा इसी के लिए हमने क्या किया multiply का concept लाया कि जिस number को बार बार multiply करना पढ़ रहा हो तो जितनी बार multiply करते हम उत्ने से हमल आगा मतलब के जितनी बार camera को बार बार एड करना पढ़ रहा हो वह तो उसको जितनी बार एड करते हैना उत्ने से multiply कर दे यहाँपे 4 और 6 better किया तो 6 better कि छी मल्टीपे कर दे तो कर दो तो हम यहां क्या लिखेंगे देखो यह यह क्या है बोर्ड है तो सब जब पहले क्या लिखेंगे थिकनेस ऑफ ए बोर्ड बरावर कितनी हो जाएगी 11.3 cm यह गिवन था हमारे को अब ऐसा बोला है कि जो अचाई बनेगा घेर बनेगा वो कितनी हाय सोगि उसकी टोटल हाई निकालनी यहां से लेकर यह पर क्या होगे तो हम क्या करेंगे तो हम बोलेंगे टोटल हाइट ओफ इस्टेक वो क्या होगी एक की थिकने से नहीं मोटा ही बोल दो हाइट मैं पता है कितनी इतनी टोटल हाइट ओफ नाइन बोड या स्टेक बोल दो या नाइन बोर्स की बोल सकते हो दोनों का मतलब से मैं पूरा धेर बोलो जो कितने का है नाइन बोर्स का तो इसको 9 से मल्टिप्लाई कर दो कि 9 टाम सेहीड करोगे 11 अपों 3 को उतना ही रिजल्ट आएगा 310 3 399 कितना तो आप लोग पूरी लेंद को निकालोगे ना पूरी मतलब हाइट निकालोगे उसकी तो उस पूरे स्टेक की हाइट कितनी निकल के आएगी 33 सेंटीमेटर निकल के आएगी I hope आप लोगों को यह 4 example समझ में आगे होगे इनको अच्छे से इसाथ आजका lecture हमारा खतम होता है I hope आप लोगों को lecture अच्छे से समझ में आया होगा अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ share कीजिए, चैनल को subscribe कीजिए और bell icon को दबा दीजिए इसके साथ ही अगर आप लोगों का कोई doubt है तो वो हमें comment करके बता सकते हैं next lecture में हम लोग division को complete करेंगे और उसी के साथ हमारा फिल lecture मतभी यह वाला chapter खतम हो जाएगा तब तक के लिए thank you